Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो आई होप कि आप लोग जो देख रहे हैं, इस इन चीज़ों को कर रहे हैं, जो भी होम रेमेडीज़ आप कर रहे हैं, इनके रिजल्ट्स आप लोगों को मिल रहे होंगे। अगर आपको थोड़े बहुत रिजल्ट्स किसी भी रेमेडी से मिलते हैं तो आप समझ लेना कि वो रेमेडी आपके लिए काम कर रही है, और अगर वो काम करती है तो अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना, इससे और लोगों को फ़ायदा होगा। इसके साथ साथ उसको कंटिन्यू करना, उसको छोड़ना नहीं है। मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे बताया कि उनकी जो पिगमेंटेशन है वो लाइट हो रही है, और मुझे सच में इतना अच्छा लगा कि आ, मेरी जो बात थी मैं आप लोगों को बताना चाहती थी कि पिगमेंटेशन को घर पे होम रेमेडीज से ठीक किया जा सकता है, और सडन करके मुझे ऐसा लगा कि वो मैसेज जो मैं आप लोगों को देना चाहती थी, जो कि फेस टू फेस देना पॉसिबल नहीं है, तो मुझे लगा कि वो मैसेज मेरा आप लोगों के पास पहुंच गया। तो थैंक यू फॉर शेयरिंग आपका सच में, जिससे क्योंकि मैं सिर्फ चाहती हूँ कि अपना पैसा, मनी, टाइम कुछ भी हमारा वेस्ट ना हो, और अगर हम घर पे रह के जब चीज़ों को ठीक कर सकते हैं तो क्यों नहीं करनी चाहिए, डेफिनेटली आपको करनी चाहिए। तो आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो थोड़ा सा अलग होने वाला है। तो इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपने बहुत जगह देखा होगा, बहुत जगह आपने खुद ने पढ़ा भी होगा, आपने खुद से भी अपने बच्चे अगर आपके हैं, अगर आप मैरिड हो, उनको लिख के दिया होगा स्कूल में, कॉलेज में, जब उनके प्रोजेक्ट होते हैं, तो वो क्या है, वो एक लाइन, वो एक लाइन ये होती है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, ठीक है। लेकिन क्या सच में ऐसा होता है? देखिए, आप हाउस वाइफ हैं, आप वर्किंग हैं, आप दादा दादी, नाना नानी, या स्कूल गोइंग है, कॉलेज गोइंग है, जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो आज सबके लिए होने वाली है, ठीक है। मैं चाहती हूँ कुछ चीज़ें ऐसी आप लोगों के साथ शेयर करना जिससे अगर मैं कहीं गलत हूँ तो आप लोग बताना, लेकिन अगर आप रिलेट करते हो तो ज़रूर कमेंट करना और बताना कि ये चीज़ें किस तरह से ठीक की जा सकती हैं। दूसरों को चेंज करना, एज मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि दूसरों को चेंज करना हमारे कंट्रोल में नहीं होता है, लेकिन खुद से हम अपनी चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। किस तरह से, वही आज हम बात करेंगे। तो ये जो सेंटेंस है ना, ये सिर्फ देखने के लिए या फिर कुछ भी लगा दीजिए, सिर्फ एक बुक में लिखा हुआ सेंटेंस ही है, क्योंकि क्या आपको बहुत दूर जाने की कोशिश मत कीजिएगा, अपने घरों में ही, अपने नियर अबाउट ही देखिए, अपनी फैमिली में ही देखिए, क्या ये जो सेंटेंस है कहीं लागू होता है। हाँ ठीक है, कुछ हद तक थोड़ा सा जो है चीज़ें ठीक होने लगी हैं कुछ परसेंटेज में, उसका परसेंटेज भी अगर निकालो ना तो ना के बराबर ही निकलता है, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें होने लगी हैं कि जो भी पहले जैसे कि पेट में ही बच्चों को मार दिया जाता था, जब लड़कियां खासकर होती थी तो उन्हें मार दिया जाता था, इन चीज़ों पे थोड़ा सा कुछ हद तक कंट्रोल हुआ है। लेकिन बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, ये चीज़ देखिए, अगर बेटियों को पढ़ा लिया ना तो वो इतना काबिल खुद बन जाएंगी कि वो खुद ब खुद बच जाएंगी, ठीक है। तो इसी चीज़ के बारे में बात करना चाहती हूँ, किस तरह से हम इन चीज़ों को अपने घर से स्टार्ट कर सकते हैं या फिर क्या हम कर सकते हैं। तो ये जो जर्नी है ना, ये स्टार्ट होती है, जो बोलते हैं कि बेचारी है बेचारी है, वो बेचारी तब से बन जाती है जब से वो पेट में होती है, और तब तक बेचारी बनी रहती है जब तक वो मर नहीं जाती है। तो ऐसा क्यों होता है, क्या हम चीज़ें चेंज कर सकते हैं?
जब एक जब हम प्रेग्नेंट होती हैं तो सबके मन में चल रहा होता है कि लड़का होगा या लड़की होगा, इवन पेरेंट्स के मन में भी चल रहा होता है, हमारे खुद के मन में भी कहीं ना कहीं चल रहा होता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन क्योंकि हमारा एक सोशल स्टेटस है तो सब लोग उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए, समाज में एक रुतबा है, उस चीज़ को बनाए रखने के लिए बस सिर्फ ये सेंटेंस बोल देते हैं कि लड़का हो या लड़की हमें फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक्चुअल में सबको फ़र्क पड़ता है, ठीक है। चाहे वो कोई भी है, what ever X Y Z जो भी है, चाहे वो दादा दादी नाना नानी पेरेंट्स है, जो भी है, सबको फ़र्क पड़ता है। सिर्फ वो कहीं ना कहीं बोलने के लिए ये सेंटेंस बोलते हैं कि अगर हमें बेटी होगी तो हमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। आप अगर जो भी हैं, पेरेंट्स हैं, दादा हैं, नाना हैं, नानी हैं, एक बार अपने मन में एक बार इस चीज़ को सोच के देखना कि क्या आपको भी ऐसा फील हुआ कि नहीं हुआ कि बेटा ही होना चाहिए था, बेटी नहीं। तो होती है ये चीज़, ठीक है, बोलने के लिए सिर्फ चीज़ें बोली जाती हैं। फिर एक टाइम आता है जब लोग बोलते हैं कि बेटी हो गई तो चलो कोई बात नहीं, दूसरा ट्राई करती है। और वो जो बेटी होती है अगर वो इन केस, क्योंकि आजकल डिलीवरी इतनी कॉम्प्लिकेटेड होती है तो वो सिजेरियन से हो जाती है, ऑपरेशन जो एक बोलते हैं ना कि बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ और तब जाके हुआ और फिर भी लड़की हुई, ऐसे ऐसे सेंटेंस भी सुनने को मिलते हैं। तो मुझे समझ नहीं आता कि बेचारी वो नहीं है, बेचारी बना दिया गया है। जैसा इन्वायरमेंट हम प्रोवाइड करेंगे ना, अभी इतने बड़े बड़े स्कूल में हम अपने बच्चों को भेजते हैं, हालांकि बुक्स तो सेम ही हैं, ठीक है, वो जो भी सिलेबस जो पढ़ाते हैं वो सारे स्कूल में सेम सेम ही हैं, चाहे वो स्टेट वाइज है, चाहे चाहे वो सीबीएसई है या फिर आईसीएसई, जो भी सिलेबस है वो है हर स्कूल में। लेकिन एक स्कूल की फ़ीस बहुत हाई लेवल की है, एक की बहुत कम है। क्यों है ऐसा? पढ़ा तो वो सेम ही रहे हैं। तो ऐसा इसलिए दिया जाता है, हम पैसा अपने बच्चों की एजुकेशन पे इसलिए इन्वेस्ट इतना करते हैं ताकि उनको एक इन्वायरमेंट अच्छा मिल सके, ठीक है। वो इंसान अच्छे तभी बनेंगे जब उनको इन्वायरमेंट अच्छा मिलेगा। अब सपोज करिए किसी स्कूल में बच्चा जा रहा है और पेरेंट्स बहुत शरीफ हैं, सीधे साधे हैं, और वो बच्चे गाली गलौज करने लग गया, तो ये इन्वायरमेंट का इफेक्ट पड़ा है कि हो सकता है स्कूल में ऐसा माहौल था, जिस स्कूल में वो बच्चा जा रहा था वहाँ का माहौल ऐसा ऐसा था, डिसिप्लिन वो स्कूल नहीं था, जिसकी वजह से वहाँ उसके इतना आधा दिन या आधा क्या पूरा दिन ही बच्चों का स्कूल में निकल जाता है। अगर वहाँ पे इन्वायरमेंट ऐसा होगा तो डेफिनेटली बच्चा उन चीज़ों को ग्रैब करेगा और उन चीज़ों को अपनी लाइफ में अप्लाई करेगा। तो सिर्फ इसी चीज़ का जो डिफरेंस है ना, ये इसी चीज़ की हम फ़ीस पे करते हैं, इसी के लिए हम इतनी फ़ीस पे करते हैं कि हमारे बच्चों को, हमारे बच्चों का बेस अच्छा हो, इन्वायरमेंट उनको अच्छा मिले, ताकि वो कुछ बनेंगे बाद में, पहले वो एक अच्छे इंसान बन जाए। एक बहुत टाइम पहले मैंने एक लाइंस, कुछ लाइंस पढ़ी थी, तो वो मैंने I think किस कभी शेयर भी की होंगी। उसमें लिखा हुआ था कि एक बच्चा किसी एज्ड पर्सन से पूछता है कि आप बताइए कि मैं अपना फ्यूचर किस फील्ड में बनाऊं, क्या बनना चाहिए मुझे बड़ा हो के, किस फील्ड में बनाऊं कि मैं बस वो काम करूं और मैं उसमें सक्सेस हो जाऊं, तो कौन सी ऐसी फील्ड है कि उसमें जाऊं। तो उस इंसान ने उस बच्चे को जवाब दिया कि आप सबसे पहले एक अच्छे इंसान बनिए। जब आप एक अच्छे इंसान बनेंगे, उसमें Compitition भी बहुत कम है, और ये सच बात है कि इसमें Compitition भी बहुत कम है। और जब आप अच्छे इंसान बन जाएंगे ना, तो लाइफ में कभी भी आप मार नहीं खाएंगे और कुछ ना कुछ तो आप अपने लिए कर ही लेंगे, कुछ ना कुछ तो आप बन ही जाएंगे। और ये बात सच में हम सिर्फ किसी भी लाइन को पढ़ते हैं और छोड़ देते हैं, अगर उस पर थोड़ा सा गौर करके हम उस लाइन को पढ़ें, सोचें, तो सोचिए कितनी गहरी बात थी कि अगर आप अच्छे इंसान बन गए ना तो आप कुछ भी बन सकते हैं। जब आप इंसान ही अच्छे नहीं बनोगे तो फिर चाहे आप किसी भी फील्ड में चले जाओ, वहाँ पे आप क्या करोगे? जिस टाइप की आपकी मेंटेलिटी है, जिस टाइप की आपकी थॉट है, करप्शन होना, ये सब चीज़ें क्यों हो रही है? क्योंकि मेंटेलिटी वैसी है। तो जब आप बड़े हो जाओगे तो यही चीज़ें करोगे। इसलिए बोला जाता है पहले इंसान अच्छा बनना होता है। तो हम बात कर रहे थे कि जब बर्थ हो जाता है तो बेचारी वहीं से बना दिया जाता है उसको कि बेचारी को लड़की हुई है, लड़की है, तो वो इन्वायरमेंट ऐसा दे दिया जाता है कि बड़े होते होते उसकी खुद की मेंटेलिटी ऐसी बन जाती है कि मैं लड़की हूँ, मैं उतनी चीज़ें नहीं कर सकती हूँ जितनी एक लड़का कर सकता है। मतलब कंपैरिजन की बात आ जाती है। मुझे समझ नहीं आता ये सब चीज़ें क्यों होती हैं, क्यों करना ये सब, जबकि वो भी एक चाइल्ड है, वो भी एक बच्चा है, तो उसको as a child, as a kid treat किया जाए, ना कि एज अ गर्ल और as a boy. I know के जो समाज है, जो सोसाइटी है, वो इतनी अच्छी नहीं है, तो ये हमारी responsibility बनती है कि हम पे एज अ पेरेंट्स हम अपने बच्चों का पूरा प्रॉपर तरीके से ध्यान रखें, उनको किस जगह जाने देना चाहिए, किस जगह नहीं जाने देना चाहिए, ये तो हमारी responsibility है ना। ये चीज़ें होती हैं। अब देखिए, वो जो बात मैंने आपको बोली थी कि लड़का हो या लड़की हो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो वहाँ पे हमारे घर के जो भी बड़े होते हैं वो भी बोल देते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं नहीं मन में उनके होता है और कभी चलते कुछ फैमिली में बात हो जाती है तो वहाँ पे बोल भी दिया जाता है कि उसको तो माना ही नहीं जाता है, मतलब कि बच्चा है, मतलब जैसे कि जन्म ही बेकार है, बल्कि बोला ये जाता है कि लड़की नहीं है तो जन्म बेकार है, क्योंकि वो उससे घर में एक अलग ही इन्वायरमेंट बनता है। तो आप प्लीज़ इन चीज़ों को सोचिए, समाज के दिखावे में चीज़ें आके न करके बल्कि एक्चुअल में चीज़ें कीजिए। बताइए क्या फ़र्क पड़ता है अगर लड़की है तो? मुझे तो नहीं लगता कुछ भी फ़र्क पड़ता है। अब इन चीज़ starting वहाँ से हो गई, फिर उसी तरह से ट्रीट किया जाता है, उसी तरह से पढ़ाया जाता है उसको। उस पर ये प्रेशर नहीं होता कि इसको पढ़ाया इसलिए जा रहा है कि ये सक्सेस हो जाए, नहीं नहीं, उसको पढ़ाया इसलिए जा रहा है कि ये 20 से 22 साल की हो जाए और फिर इसकी शादी कर दी जाए।
इस तरह की थॉट, इस तरह की थिंकिंग जब तक हम रख-, रखेंगे तो क्या आपको लगता है कि हम बेटियों को बचा पाएंगे? कभी नहीं बचा पाएंगे। उनकी एजुकेशन, उनकी पढ़ाई भी उसी तरीके से होनी चाहिए, उनके बारे में भी सेम वैसा ही सोचना चाहिए कि वो सक्सेस हो, वो अपने पैरों पे स्टैंड करे, उसके बाद उसकी लाइफ का कोई बड़ा डिसीजन जो लेना है ना वो लिया जाएगा। अब देखिए बर्थ हो गया, बर्थ में ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, इस तरह का एनवायरनमेंट उनको मिल जाता है और बाद में भी, अ, बहुत सी चीज़ें होती हैं जो कि आप सब जानते हैं, जो कि बहुत बहुत कॉमन चीज़ें हैं, ठीक है। जब वो टीनेज में आती है, टीनेज में आते आते, हालांकि बचपन में भी ये नहीं खेलना, वो नहीं खेलना, ये खे-, गेम नहीं खेलना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कम हो गई हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि नहीं हुई, कम हो गई हैं, लेकिन वो कम सिर्फ कुछ लेवल तक ही है, बस एक टाइम के बाद आके फिर से वो माइंड में आ जाता है कि नहीं लड़की है। तो ये चीज़ों को जब हम खुद देखिए, एक बंदे का डिसीज़न नहीं है, अगर एक बंदे का ये डिसीज़न होता तो चीज़ें चेंज हो सकती थी। यहाँ पे अभी सपोज करिए आपको एक लड़की हुई, फिर दूसरी लड़की हुई, तब तक आप लगे हुए हैं जब तक आपको लड़का नहीं हो जाता है। तो यही डिसीज़न आप सिर्फ आपका अकेले का नहीं है, ये आपकी फैमिली हो सकती है, आपके हस्बैंड हो सकते हैं, और आपको प्रेशर में चीज़ें करनी भी पड़ जाती हैं। इसलिए मैं बोल रही हूँ जो चीज़ हमारे कंट्रोल में है, जो चीज़ हम कर सकते हैं वो हमें करनी चाहिए, ठीक है। इवन मेरी भी दो बेटियां हैं और, आ, मैं ये सारी चीज़ें उनको सिखा के पढ़ा के इस, इस तरीके से परवरिश करना चाहती हूँ कि वो उस लेवल पे पहुँचे कि वो इन सब चीज़ों से दूर निकल जाएं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आती हैं। इसके साथ साथ ना जब, अ, क्या बोलते हैं, पढ़ाई होती है तो वो उस लेवल पे होती है, खेलकूद उस लेवल पे होता है। बहुत से लोग बोलने लगते हैं कि नहीं नहीं एक बेटी है, एक और कर लीजिए, एक और हम करते हैं इस पर्पज़ से कि बच्चा जो है ना सेल्फिश ना हो जाए, थोड़ा सा चीज़ें शेयरिंग केयरिंग ये सब सीख जाए। बल्कि ऐसा कुछ मुझे लगता नहीं है कि बोलते हैं ऐसा कि सिंगल बच्चा अगर होता है तो वो, अ, पैम्परिंग ज़्यादा हो जाता है, हर चीज़ में शेयरिंग केयरिंग वो चीज़ें समझ नहीं आती, इस चक्कर में एक और कर लिया जाए भाई। जब एक और हो गया, वो भी लड़की होगी, तो फिर क्या किया जाए, फिर लगे हुए हैं, मतलब कि आज नहीं, मतलब एक दो तीन जब भी होगा, मतलब जब तक नहीं रुकते हैं जब तक एक लड़का नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे ये दिखाना चाह रहे हैं कि लड़का होना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको ये चीज़ बता रही हूँ कि ऐसा नहीं है, आपके बच्चे होना ज़रूरी है। लड़का या लड़की वो देखिए जो भी होगा वो नसीब है या किस्मत है या फिर भगवान जो देंगे वो देंगे, बट इस चीज़ के पीछे भागना कि लड़का होना ही चाहिए, लड़का होना ही चाहिए, ये सच में बहुत गलत बात है। अब बात पेरेंट्स करेंगे कि नहीं जब बूढ़े हो जाएंगे कौन देखेगा, किसका क्या करेगा, ये करेंगे वो करेंगे, इन सारी चीज़ों पे भी आऊँगी, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। तो थोड़ा सा अगर आपके घर में भी ऐसा इन्वायरमेंट है ना, तो अपने बच्चों को ऐसा इन्वायरमेंट दीजिए कि वो कुछ अच्छा कर पाएँ, ना कि ऐसा कि वो, अ, उनकी मेंटेलिटी ऐसी बन जाए। सोच का बहुत फ़र्क पड़ता है हमारी लाइफ पे, हमारी जैसी सोच होती है वैसी हम चीज़ें करते हैं। इसलिए बोला जाता है कि थोड़ा सा थिंक थॉटफुली चीज़ों को करिएगा, इससे बहुत अच्छे नतीजे हमें देखने को मिलेंगे। और शुरुआत हमें दूसरों से नहीं, घर से करनी चाहिए। तो प्रेशर में चीज़ें की जाती हैं क्योंकि एक का डिसीज़न नहीं होता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा सोचिएगा कहाँ हम गलती कर रहे हैं, क्यों हमारे एक के डिसीज़न को डिसीज़न नहीं माना जा रहा है। ये बात करेंगे हम अगली वीडियो में। तब तक के लिए जितना हो सके वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर कोई भी डाउट है, कुछ भी कहना चाहते हो तो प्लीज़ शेयर करना। Thank you for watching.